अपने डर को जीतना सीखो, अपने डर को जीतना सीखो। तो जी हाँ दोस्तों, मैं Dilbag Singh mental health counsellor और आज की इस वीडियो में आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है, वेलकम है। कौन से डर हैं और क्या जीतना है, आज के इस वीडियो में हम अच्छे से बात करने वाले हैं। OCD, OCD obsessive compulsive disorder, जैसे ही वो विचार चलने लगते हैं आप डर जाते हैं। आ, आप अपने विचारों से ही डर जाते हैं कि मेरे साथ कुछ गलत हो जाएगा, मुझे बीमारी लग जाएगी, गंदगी फैल जाएगी, कोई एचआईवी हो जाएगा, कुत्ता काट जाएगा, भगवान सजा देगा। ये सारे के सारे क्या हैं आपके डर हैं। सारे के सारे क्या हैं आपके डर हैं। या किसी भी तरह का आपका डर, फेल होने का डर, कुछ हो जाने का डर, किसी भी तरह का डर, जो आपका डर है वो आप खुद ऑब्जर्व कर लीजिए कि मैं किस चीज़ से डरता हूँ और जिस डर ने मुझे रोका हुआ है, जिसके कारण मैं खुल के ज़िंदगी नहीं जी जी पा रहा हूँ, उस डर को आप रख लीजिए। तो मैं उसी डर की बात कर रहा हूँ जो डर आपके अंदर है। आप उस डर से जीतना सीखो, उस डर को हराना सीखो और उस डर से जीतना सीखो। दोस्तों, बहुत सारे आपके डर हैं, विचारों के डर, ऊंचाई से डर, कुत्ते बिल्लियों से डर, इंजेक्शन से डर, सांप से डर, बहुत सारे डर, डर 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 डर। आप जिंदगी डर डर के जी रहे हैं और मर मर के जी रहे हैं। जिंदगी को आप डर डर के जी रहे हैं और मर मर के जी रहे हैं। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि अपने डर को जीतना सीखो, अपने डर के ऊपर जीत हासिल करो, क्योंकि दोस्तों डर के आगे जीत है। ये डायलॉग तो आपने बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट में सुना ही होगा कि डर के आगे जीत है। तो अपने डर से जीतना सीखो। मान लो कि आप किसी भी विचार से, किसी भी चीज़ से आप डर रहे हैं, तो कोई बात नहीं, हमें पता होना चाहिए कि मुझे इस चीज़ से डर लगता है, मुझे फेल होने से डर लगता है, मुझे ऊंचाई से डर लगता है, मुझे सांप से डर लगता है, मुझे किसी कुत्ते से डर लगता है, मुझे किसी बीमारी होने से डर लगता है। तो दोस्तों अगर वो डर है तो उसके आगे एक जीत भी छुपी हुई है, उसके आगे एक जीत भी छुपी हुई है। अगर प्रॉब्लम है तो उसके आगे एक समाधान, एक सोल्यूशन भी छुपा हुआ है। लेकिन आपका पूरा ध्यान डर डर के, डर डर के, डर डर के, डर डर के, और पूरा ध्यान आपका उस प्रॉब्लम के ऊपर है, उस डर के ऊपर है, मैं तो कुछ कर ही नहीं पाऊंगा, मैं तो उससे निकल ही नहीं पाऊंगा। तो छोटे-छोटे आपको स्टेप्स लेने होंगे, एजुकेशन के साथ, एक अवेयरनेस के साथ, एक जागरूकता के साथ उस डर को काबू करना होगा और उसके ऊपर आपको जीत हासिल करनी होगी।
अगर प्रॉब्लम है तो उसका समाधान खोजना होगा, ढूंढना होगा, सॉल्यूशन ओरिएंटेड थिंकिंग। अब यहाँ पे क्या है, प्रॉब्लम ओरिएंटेड थिंकिंग। आप प्रॉब्लम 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 के ऊपर आपका पूरा फोकस है। दोस्तों आप ठहरिए और रुकिए और समझिए कि मैं इस डर से कैसे बाहर आ सकता हूं, मैं OCD के डर से कैसे बाहर आ सकता हूं, मैं कंटेमिनेट OCD के डर से कैसे बाहर आ सकता हूं कि गंदगी कैसे फैल जाएगी, भगवान सजा कैसे देगा, HIV कैसे फैलेगा और कुत्ते का रेबीज कैसे होगा। वो सारे डर को समझिए, साइकोलॉजिकल जो Fear हैं आपके उनको समझिए, उनको कैसे हराया जा सकता है एजुकेशन से। किससे? एजुकेशन से। और आप अपने मन को मजबूत कीजिए और अपने आत्मविश्वास को बढ़ाइए। जैसे ही आप सॉल्यूशन ओरिएंटेड थिंकिंग, समाधान केंद्रित सोचेंगे दोस्तों, तो आपको समाधान नजर आने लगेगा। और अगर आप प्रॉब्लम ओरिएंटेड सोचेंगे तो प्रॉब्लम तो आपको और बढ़ा चढ़ा के दिखने लगेगी, आपको ऐसा दिखने लगेगा कि अब तो मेरा कोई हल हो ही नहीं सकता। लेकिन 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 समाधान केंद्रित, समाधान सोचिए कि कैसे इस प्रॉब्लम से मैं बाहर आ सकता हूं, कैसे इस डर को मैं ख़त्म कर सकता हूं, और उस डर को ख़त्म करने की प्रैक्टिस कीजिए, बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, हर बार प्रैक्टिस कीजिए, बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, हर बार प्रैक्टिस कीजिए, बार-बार प्रैक्टिस कीजिए और हर बार प्रैक्टिस कीजिए कि मैं उस डर से कैसे बाहर आ सकता हूं और उस डर को, उस डर से जीतने के लिए मुझे क्या-क्या करना पड़ सकता है, मुझे क्या करना चाहिए, और उस काम को आप कर दीजिए। और अगर आप अपना डर को मेरे साथ मिलकर के ख़त्म करना चाहते हैं, Religious OCD के डर को, Contaminate OCD के डर को, या किसी भी तरह के साइकोलॉजिकल Fear को आप ख़त्म करना चाहते हैं मेरे साथ मिलकर के, तो मेरे साथ बात करें, मेरे दिए गए नंबर के ऊपर फ़ोन करें और one to one counselling session से एक अपने अंदर एक समझ को पैदा करके, अपनी साइकोलॉजी को बिल्ड करके आप अपने उस डर को ख़त्म कर सकते हैं। चाहे वो HIV होने का डर हो, कोई बीमारी लगने का डर हो, भगवान का डर हो, गंदगी फैल जाने का डर हो, फेल हो जाने का डर हो, किसी भी तरह की आपकी साइकोलॉजिकल बीमारी है, समस्या है, आप डर जाते हैं, Anxiety होने लगती है, पसीना आ जाता है, आप कांपने लग जाते हैं, तो उन समस्याओं को कैसे ख़त्म करना है, एक हिम्मत करें, कदम उठाएं, उठें, जागें और उस काम को कर दें जो आपके डर को ख़त्म करे। तो मेरे साथ आप बात कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, नई टेक्निक तरीके के साथ। और मैं कहना चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के पावरफुल वीडियो मिलते रहें और आप अपने आप को मेंटली स्ट्रांग करें और अपने उस डर को हरा सकें। Anxiety, घबराहट, चिंता, तनाव और Depression से आप बाहर आ सकें। धन्यवाद, थैंक यू, शुक्रिया।